नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिरपरिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, कभी खराब नहीं होगा लीवर यदि खाएंगे आप ये चीज़ें। यदि मनुष्य का लीवर स्वस्थ रहता है तो कब्ज, ऐंठन, सूजन और एसिडिटी की समस्या नहीं होती है। लीवर ब्लड शुगर के स्तर को रेगुलेट करता है और थकान से बचाता है। लीवर प्रोटीन उत्पन्न करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और पित्त में विटामिन, मिनरल और कार्बोहाइड्रेट को स्टोर भी करता है। ऐसे में कुछ फूड्स हैं जिनसे रेगुलर खाने से आपका लीवर स्वस्थ बना रहेगा। जी हाँ, लीवर या फिर जिगर मानव शरीर की सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथियों में से एक है। स्वस्थ जीवन जीने के लिए लीवर का स्वस्थ होना अनिवार्य है। लीवर आपके शरीर में अनेक महत्वपूर्ण गतिविधियों को नियंत्रित करता है और शरीर के सुचारू रूप से कार्य करने में सहायता करता है। यह खाने को हजम करने यानी कि पचाने में अथवा उसके उपापचय में एक अभिन्न भूमिका निभाता है। इसके अलावा यह हमारे इम्यून को भी बढ़ावा देता है और पोषक तत्वों के संचयन में भी सहायक है। यह बहुत सारे रासायनिक पदार्थों का उत्पादन करता है जो अन्य अंगों के कार्यशीलता के लिए अनिवार्य हैं। यह रक्त की रचना को भी निर्धारित करता है और रक्त से विषाक्त पदार्थों को निकाल करके उसे स्वस्थ बनाता है। यह और भी कई महत्वपूर्ण कार्यों को अंजाम देता है। चूँकि लीवर हमारे शरीर में बहुत सारे ज़रूरी कार्यों को पूरा करता है, स्वस्थ शरीर के लिए लीवर का स्वस्थ होना भी बहुत ज़रूरी है। और यकीन मानिए, लीवर को स्वस्थ रखना बहुत ही आसान है। लीवर को स्वस्थ रखने के लिए आपको बस एक स्वस्थ जीवन शैली को अपनाना है और अपने दैनिक आहार में लीवर के लिए स्वास्थ्यवर्धक फल, सब्जियों एवं मसालों को शामिल करना है। लीवर को स्वस्थ रखने वाले फूड्स के बारे में आइए जान लेते हैं। नींबू, जी हाँ, नींबू भी लीवर को साफ करने में मदद करता है, जिसका श्रेय इसमें निहित डी लिमोनेने नामक एक तत्व को जाता है। यह लीवर की कोशिकाओं को सक्रिय कर देता है, जो लीवर को डिटॉक्सिफाई करने में मदद करते हैं। इसके अतिरिक्त इसमें विटामिन सी भी उच्च मात्रा में निहित होता है, जो लीवर को पाचन क्रिया का समर्थन देने के लिए एंजाइम्स का उत्पादन करने में मदद करता है। यह लीवर द्वारा खनिज के अवशोषण को भी बढ़ावा देता है। तो जल्दी से नींबू पानी बनाएं, इसमें शहद के रूप में मिठास घोलें और नियमित अंतराल पर इसका सेवन करते जाएं अगर आप लाभ उठाना चाहते हैं तो। इसके अलावा पत्तेदार और हरी सब्जियां, ब्रोकली, पत्ता गोभी इत्यादि पत्तेदार सब्जियां हैं। इन सब्जियों में उच्च मात्रा में फ्लेवोनॉइड और कैरोटिनॉइड जैसे फाइटोन्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं, जो लीवर को सही तरीके से कार्य करने में मदद करता है। ये सब्जियां पेट को कैंसर रोगों से बचाती हैं। वहीं गहरे रंग की हरी सब्जियां, हरी पत्तेदार सब्जियां जैसे कि पालक और ब्रुसेल स्प्राउट में उच्च मात्रा में सल्फर पाया जाता है, जो लीवर से टॉक्सिक पदार्थों को बाहर निकाल देती है। हल्दी, हल्दी भी लीवर को स्वच्छ एवं स्वस्थ रखने के लिए सर्वोत्तम आहारों में से एक है। यह शरीर की वसा को पचाने की क्षमता में सुधार लाती है और लीवर को डिटॉक्सिफाई करने में मदद करती है। यह लीवर के क्षतिग्रस्त कोशिकाओं को पुनर्जीवित करने में भी सहायक होती है। लीवर को स्वस्थ एवं डिटॉक्सिफाई करने के लिए आपको एक चम्मच के चौथे भाग चम्मच हल्दी पाउडर एक गिलास पानी में मिलाना होता है और इसे उबालना है। जी हाँ, और प्राप्त हल्दी पानी को कुछ हफ्ते के लिए दिन में दो बार पीना है। यानी कि जो आप खाना पकाते हैं हर रोज़, उसमें थोड़े से मसाले में आपको हल्दी का अंश रखना है, ज़रूर रखना है, यानी कि हल्दी ज़रूर डालें अपने खाने में। अंकुरित बीज और बेरी, जी हाँ, अंकुरित बीज जैसे चना या अखरोट इत्यादि खाने से शरीर को ऊर्जा मिलती है। इसमें प्रोटीन और एंजाइम की मात्रा ज़्यादा होती है और यह शरीर की क्रियाओं को बढ़ाने का कार्य भी करता है। अंकुरित बीज खाने से लीवर का संक्रमण भी दूर हो जाता है। वहीं बेरी में एंटीऑक्सीडेंट और एंथोसाइनिन होता है। बेरी का जूस लीवर को क्षतिग्रस्त होने से बचाता है और उसे स्वस्थ रखता है। हफ्ते में तीन बार बेरी खाने से लीवर के संक्रमण से बचाव होता है। जैतून तेल या ऑलिव ऑयल, जी हाँ, ऑलिव ऑयल लीवर और हार्ट को स्वस्थ रखने में फ़ायदेमंद होता है। एक चम्मच ऑलिव ऑयल का नियमित सेवन करने से लीवर में ब्लड का फ्लो भी ठीक रहता है। लहसुन, लहसुन आपके लीवर को स्वच्छ रखने में अत्यंत सक्षम है। यह लीवर में उपस्थित उन एंजाइम्स को सक्रिय कर देता है जो लीवर को साफ करने में सहायक हैं। इसमें एलिसिन और सेलेनियम नाम के दो तत्व होते हैं जो लीवर को साफ तो करते ही हैं, परंतु साथ ही में लीवर को क्षति पहुंचाने से भी बचाते हैं। कोलेस्ट्रॉल के उच्च स्तर से लीवर की कार्यशीलता प्रभावित हो सकती है और लहसुन कोलेस्ट्रॉल के स्वस्थ स्तर को नियंत्रित कर लीवर के कामकाज को प्रभावित होने से रोकता है। दो से तीन लहसुन की कलियों का सेवन रोजाना करें और जब भी मुमकिन हो लहसुन को अपने खाने में शामिल करें। जी हाँ, डॉक्टर से सलाह लेने के बाद आप लहसुन के अनुपूरक का भी प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा अखरोट, अखरोट में उच्च मात्रा में निहित अमीनो एसिड लीवर को विषाक्त पदार्थों से छुटकारा दिलाने में सहायता करता है। इसके अतिरिक्त अखरोट में ग्लूटाथियोन और ओमेगा थ्री फैटी एसिड भी निहित होता है, जो प्राकृतिक लीवर को साफ करने की प्रक्रिया को बढ़ावा देता है। कृषि और खाद्य रसायन विज्ञान के जर्नल में प्रकाशित एक 2008 के अध्ययन के अनुसार अखरोट में समाविष्ट पॉलीफेनॉल्स, कार्बन टेट्राक्लोराइड और डी ग्लाक्टोसेमिने से होने वाली लीवर की क्षति को रोकने में सहायक होते हैं। रोजाना एक मुट्ठी अखरोट चबा करके खाएं। आप अखरोट को सलाद एवं सूप में भी डाल करके इसका सेवन कर सकते हैं। बस मतलब होता है इसके सेवन से आपको लाभ होता है। जी हाँ दोस्तों, ये बेहद ही कारगर नुस्खे थे जिनके सहारे आप अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।